जय हिंद, STUDY basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आप लोगों के एक नोटिफिकेशन है कि आज शाम सात बजे, आज शाम सात बजे को डेली की तरह हम लोग जैसा लाइव सेशन करते हैं, संडे स्पेशल लाइव सेशन करते हैं, तो ये इसका टाइम फिक्स है, टाइम शाम को सात बजे, चौबीस तारीख को शाम को सात बजे, आज शाम सात बजे आप लोग ज्वाइन करना मत भूलिएगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं नया लाइव सेशन। तो लाइव सेशन का जो बैनर रहेगा वो इस तरह से रहेगा आप लोगों के सामने, ठीक शाम सात बजे आप लोगों को शो करेगा ज्वाइन नाउ, इस तरह का यह बैनर आप लोगों को किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या KBC की प्रैक्टिस आप कर रहे हैं तो यहाँ आप लोग ज्वाइन करके लाइव सेशन में ज्वाइन करके प्रैक्टिस कर सकते हैं और लाइव आप लोग अपने ज्ञान का परीक्षण भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का जो पहला प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सलमान रुश्दी को किस पुस्तक के लिए बुकर पुरस्कार मिला था? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाता है option A, Midnight Children. Midnight Children के लिए सलमान रुश्दी को नाइनटीन एटी वन में, नाइनटीन एटी वन में बुकर पुरस्कार मिला था। और इनकी कंट्रोवर्शियल पुस्तक थी ये थी सैटेनिक वर्सेस। इसके लिए इन्हें इनके ऊपर फतवा भी जारी किया गया था, इन्हें मारने की भी धमकी मिली थी इस पुस्तक के कारण से, इस पुस्तक के कारण से, सैटेनिक वर्सेस के कारण से। और बुकर पुरस्कार नाइनटीन नाइन्टी वन में मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए मिला था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ नाइनटीन नाइन्टी वन में सलमान रुश्दी को बुकर पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है, बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारत में जन्म लेने वाले पहले लेखक कौन है? Option A V S Naipaul, option B Salman Rushdie, option C Arundhati Roy, option D Aravind Adiga. तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सलमान रुश्दी हैं भारत में जन्म लेने वाले पहले लेखक जिनका जन्म सल-, भारत में हुआ है और इन्हें बुकर पुरस्कार मिला है। चलिए वन बाई वन चार जो लेखक यहाँ दिए हुए हैं, ये चारों के बारे ही हम लोग देखते हैं, चारों ही भारतीय, भारत से संबंधित हैं। तो विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल, जिनका कि शॉर्ट में हम लोग वी एस नायपॉल के नाम से जानते हैं, इनका पूरा नाम विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल है, जिनका कि जन्म उन्नीस सौ बत्तीस में त्रिनाद, त्रिनिदाद और टोबैगो में हुआ था। इन्हें बुकर पुरस्कार मिला था नाइनटीन सेवेंटी वन में और पुस्तक का नाम था in free state. V S Naipaul को साहित्य का नोबेल पुरस्कार दो हज़ार एक में मिल चुका है। सलमान रुश्दी का जन्म नाइनटीन फोर्टी सेवन में मुंबई भारत में हुआ था। यह एक ब्रिटिश नागरिक हैं, ब्रिटिश भारतीय नागरिक हैं। और अरु-, अरुंधति रॉय, अरुंधति रॉय का जन्म नाइनटीन फिफ्टी नाइन में शिलांग में, यानी कि वर्तमान मेघालय की राजधानी शिलांग में इनका जन्म हुआ था।
और भारत में हुआ था। इन्हें 1971 में बुकर पुरस्कार मिल चुका है। इनके पुस्तक का नाम था the God of Small Things. The God of Small Things के लिए अरुंधति रॉय को 1997 में बुकर पुरस्कार मिल चुका है। बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय नागरिक है, प्योर भारतीय नागरिक है पहली अरुंधति रॉय बुकर पुरस्कार जीतने वाली। अभी जाना नहीं है, अभी और भी डिटेल है अरविंद अडिगा का। अरविंद अडिगा का जन्म चेन्नई में हुआ था। इन्हें पुरस्कार 1974 में इन्हें बुकर पुरस्कार मिला था 2008 में, और पुस्तक का नाम था the white tiger. The white tiger के लिए अरविंद अडिगा को बुकर पुरस्कार मिला था और यह इनकी पहली पुस्तक थी, पहली नॉवेल थी और इसके लिए ही इन्हें बुकर पुरस्कार मिल गया था। इतनी अच्छी पुस्तक इन्होंने लिखी थी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सिंपल सा क्वेश्चन है, जल चक्र का दूसरा नाम क्या है? Option A water movement cycle, option A air cycle, option C tectonic cycle, option D hydrologic cycle. तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, हाइड्रोलॉजिक साइकिल नाम है जल चक्र का, यानी कि जल चक्र जिसे कि इंग्लिश में वाटर साइकिल कहते हैं, उसका दूसरे, दूसरा नाम, जो दूसरा नाम, नाम बोलते हैं हाइड्रोलॉजिकल, हाइड्रोलॉजिक साइकिल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, किस शास्त्रीय नृत्य का नाम उस गांव के नाम पर रखा गया है जहां इसकी, इसकी उत्पत्ति हुई थी? तो इस प्रश्न का सही जवाब आप लोग अगर जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं कुछ देर वेट करता हूं आप लोगों का जवाब का। और सेशन अगर पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक करना मत भूलिएगा। सेशन पर अगर नए हैं तो सेशन सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा चैनल को, और आज शाम को लाइव सेशन ज्वाइन करना भी मत भूलिएगा। अच्छे प्रश्नों के साथ अभ्यास करने के लिए हंड्रेड प्लस प्रश्नों का हम लोग अभ्यास करते हैं एवरी संडे शाम सात बजे। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश के एक गांव का नाम है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश के गांव का नाम है जहां की इस नृत्य की उत्पत्ति हुई है, इसलिए इसका नाम भी कुचिपुड़ी ही रखा गया है। और कुचिपुड़ी आठ भारतीय शास्त्रीय नृत्य में से एक है। भारत में आठ, एट भारतीय शास्त्रीय नृत्य हैं, क्लासिकल डांस है आठ, जिनमें कि सबका लिस्ट मैंने दे दिया, किस स्टेट से संबंधित ये भी मैंने यहाँ लिस्ट दे दिया है। तो एक बार अभ्यास कर लेते हैं। भरतनाट्यम का संबंध तमिलनाडु से, मोहिनीअट्टम का केरल से और कथकली का भी केरल से। केरल से दो हैं, मोहिनीअट्टम और कथकली। कथक का संबंध राजस्थान और उत्तर प्रदेश से। ऑप्शन में कभी राजस्थान भी रहता है, कभी उत्तर प्रदेश भी रहता है, इसलिए मैंने दोनों यहाँ लिख दिया है, दोनों के ध्यान में रखना है। ओडिसी का उड़ीसा, ये तो क्लियर है कि ओडिसी उड़ीसा नाम जैसा है स्टेट का, उसी तरह क्लासिकल डांस का भी नाम है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कंफ्यूजन ये तीनों करते हैं, मत मोहिनीअट्टम, कथकली और कुचिपुड़ी, और कथकली और कथक, ये तो ये ध्यान में रखना है।
मणिपुरी, मणिपुर ये भी क्लियर है। सतरिया असम, ये अलग नाम ही है तो ये कंफ्यूज नहीं करती, ये ध्यान में रहता है कि सतरिया का संबंध असम स्टेट से है। भरतनाट्यम का तमिलनाडु से, मोहिनीअट्टम कथकली, मोहिनीअट्टम का केरल से, कथकली का भी, कथकली का भी केरल से और कुचिपुड़ी का आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध से दही किस बैक्टीरिया के कारण बनता है? कि यानी कि कौन सा बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल है दूध को दही में बदलने के लिए? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाता है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी सही जवाब है, lactobacillus acidophilus. Acidophilus, lactobacillus acidophilus, इस बैक्टीरिया के कारण, ये यूजफुल बैक्टीरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, यूजफुल बैक्टीरिया है जिसके कारण दही, दूध से दही बन जाता है और हम लोग इसका टेस्ट लेते हैं। एक प्रश्न आप लोगों के लिए है कि दूध में कौन सी एसिड पाई जाती है? इस प्रश्न का जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए, इसका जवाब मैं अभी कुछ देर में दूंगा। और दही में यानी कि कर्ड में, कर्ड में कौन सी एसिड पाई जाती है, इसका भी जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए इसका जवाब देखते हैं। तो इस जवाब है दूध में ब्यूट्रिक एसिड पाई जाती है और कर्ड में लैक्टिक एसिड पाई जाती है। मैक्सिमम लोगों को लैक्टिक एसिड मिल्क में ही पता होता है, परंतु ये गलत है। मिल्क में ब्यूट्रिक एसिड और दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। और आज शाम के लाइव सेशन में ज्वाइन करना मत भूलिएगा, अच्छे प्रश्नों के साथ अभ्यास करने के लिए, अपनी ज्ञान को ताज़ा करने के लिए ज्वाइन जरूर कीजिएगा। और सेशन कैसा रहा है इसका जवाब कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर दीजिएगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।